दोस्तो रिसेंटली पोलेंड के उपर एक मिसाइल अटैक की खबर सामने आई और नेटो के आर्टिकल 5 के अकॉर्डिंग अगर एक नेटो मेंबर पर अटैक होता है तो वो अटैक सभी नेटो मेंबर्स के अगेंस्ट माना जाएगा और पोलेंड एक नेटो मेंबर है तो पह अटाक नहीं था लेकिन फिर भी इस अटाक के बाद नेटो की इमर्जंसी मीटिंग बुलाई गई जिसके बाद नेटो के सेकेटरी जनरल ने अनाउंस किया कि ये एक डेलिबरेट अटाक नहीं है और मज़े की बात ये है कि युकरेन इन्वेजन के बाद पहली बार रेशिय